ना दाल चावल भिगोने का टेंशन, ना चाहिए हमको ईनो, ना चाहिए कोई फर्मेंटेशन, ना है ये डोसे, इडली, वड़े और अप्पे। ये है साउथ इंडियन डिश जो बनेगी पाँच मिनट में, bun dosa, जो एकदम सॉफ्ट और एकदम टेस्टी। तो फिर वेट किस बात का, पूरा वीडियो देखो एंड कमेंट में बताना पसंद आए। Hello friends, welcome back to my channel mummy की एडवाइस आसेफुन की रेसिपी में आप सबका स्वागत है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आसेफुन। ये मैंने क्या लिया है, डेढ़ कप मुरमुरे, जिसको चूरमुरे बोलते हैं, पफ राइस बोलते हैं, तो वो जो तो bun dosa बेसिकली जो उड़द दाल चावल का बनता है एंड फर्मेंटेशन की प्रोसेस रहती है, तो इतना लंबा हमको कुछ करने का नहीं है। तो ये डेढ़ कप मुरमुरे को मिक्सर में क्रश कर लेना, दरदरा उसका पाउडर कर लेना। फिर आधा कप डालना सूजी, जो सेमोलिना जिससे हम उपीट सीरा बनाते हैं वो सूजी है, वो डालना। उसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना नमक एंड आधा कप दही या फिर छाछ जो आपको पसंद हो वो डालना। तो इसको अच्छे से थोड़ा मिक्स करना एंड बाद में उसमें पानी ऐड करना, पहले से पानी ऐड मत करना और पानी भी थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना, ज़्यादा ऐड मत कर देना, नहीं तो फिर हमारे बन डोसे अच्छे नहीं बनेंगे। बहुत लोग बन डोसा में है ना ईनो भी डालते हैं, बट मैं बिना ईनो के बनाने वाली हूँ, वो भी आप देखना एकदम सॉफ्ट एकदम फ्लफी बनेंगे और आप नाश्ते में इवनिंग स्नैक्स के लिए भी इसको यूज़ कर सकते हो। तो एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। तो थोड़ा थोड़ा पानी इसमें ऐड करना, साथ में आपको एकदम टेस्टी एंड चटपटी चटनी भी दिखाऊंगी जो एकदम टेस्टी बनेगी। तो आप देख सकते हो मेरा बैटर कितना है, मैंने एक एक कप का यूज़ नहीं किया है, एक कप आप देख सकते हो पानी अभी थोड़ा इतना बचा है। तो इसको पाँच से दस मिनट, ज़्यादा हमको रेस्ट देने की भी ज़रूरत नहीं, जब तक चटनी बनाती हूँ ना तब तक उसको रेस्ट में देती हूँ, तकरीबन दस मिनट मुझे लगेंगे। तो चटनी के लिए आप देख सकते हो मिक्सर में मैंने कोतमीर, एक हरी मिर्ची, थोड़ा नमक, थोड़ा डालना नींबू का रस, because इससे क्या होगा जो चटनी का कलर है वो एकदम ग्रीन रहेगा, आपकी चटनी काली जरा भी नहीं होगी। उसमें ऐड करना छः से सात करी लहसुन, आधा चम्मच जीरा, एक चम्मच सिंगदाने और दो चम्मच सेव, जो नायलॉन सेव, मोटी सेव जो आपके पास हो वो ऐड करना एंड थोड़ा ऐड करना पानी एंड फिर मिक्सर में अच्छे से क्रश कर लेना। ये तड़का चटनी के लिए बनाती हूँ, अगर आपको चटनी में तड़का चाहिए नहीं तो आप मत डालना, पर मुझे तड़के वाली चटनी पसंद है। तो एक चम्मच जितना तेल, उसमें थोड़ी राई, थोड़ी डाली जीरा और ये तड़का तैयार है। और ये चटनी के ऊपर आप डाल देना। आप चटनी का कलर देख सकते हो, एकदम ग्रीन चटनी का कलर हुआ है ना। तो इसको साइड में रखते हो। अब हम बनाते हैं तड़का, वो हमारा है बन डोसे के लिए। तो सेम वोच पैन में, तड़का पैन में तेल, राई, जीरा और ये थोड़ी कटी हुई कोतमीर है। आपको कोतमीर डालना है तो कोतमीर डालना, नहीं तो फिर करी पत्ता काट के भी आप डाल सकते हो। तो ये जो तड़का है वो हम डालेंगे जो हमारा बन डोसे का बैटर है उसमें डालना और उसको अच्छे से मिक्स करना।
ये चटनी के साथ ही आपको bun dosa बहुत मस्त लगेगा, एकदम टेस्टी, और आपको तीन चार फ्लेवर साथ में आपको मिलेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद अगर आपका मन हो तो आप ईनो का पैकेट एक यूज़ करना, नहीं तो फिर आधा चम्मच जो खाने का सोडा है जो हम भजिए में डालते हैं वो ऐड करना। बस जस्ट हमको मिक्स करने का है। हमने पाँच से दस मिनट बैटर को रखा है, ज़्यादा बैटर को भी नहीं रखा। फिर आप नॉनस्टिक का पेन या फिर जो एक बन डोसे का एक अलग टाइप का पेन आता है उसमें भी आप बना सकते हो, बट बेसिकली सबके पास वो पेन नहीं रहता। तो हम नॉर्मली जो छोटे वाला मेरा नॉनस्टिक का पेन है उसमें बनाती हूँ। और तेल लगाना और इसको पाँच मिनट या तीन मिनट ढक के रखना। तो आप देख सकते हो ऊपर से एकदम अच्छे से पक जाने के बाद ही उसको टर्न करना, पहले से टर्न मत करना। आप देख सकते हो इसका कलर। और वापस एक से डेढ़ मिनट वापस इसको ढक के रखना, तो एकदम इडली के जैसा फूला हुआ हमारा ये bun dosa बनेगा। एकदम सॉफ्ट बनता है, मुरमुरे से एकदम हेल्दी bun dosa बन सकते हैं। दाल चावल को भिगोने का नहीं, फर्मेंटेशन की ज़रूरत नहीं। आप देख सकते हो एकदम फूला हुआ इडली का टेस्ट, अप्पे का टेस्ट, डोसे का टेस्ट, सब टेस्ट आपको इसमें मिलेंगे। फटाफट ये दूसरा भी आप देख लो, मैंने ढक के रखा था और आप देख सकते हो आपको बड़ी साइज़ पर मीडियम ये साइज़ अच्छी लगती है। तो आप देख सकते हो मैंने बहुत सारे मेरे बन डोसे बन गए हैं। लुक वेरी नाइस ना। साथ में एकदम टेस्टी ग्रीन चटनी भी हमारी रेडी है। आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ, एकदम सॉफ्ट बने नाश्ते के लिए, बच्चों के टिफिन के लिए एकदम हेल्दी ऑप्शन है। तो एक बार ये नाश्ता ज़रूर बनाना है, कमेंट में बताना पसंद आई रेसिपी कि नहीं आई। और आप इसका लुक भी देख सकते हैं। I hope so you like this my video. Subscribe to my channel, click the bell icon. Instagram पे जरूर फॉलो करना आसिफ डेडा। अल्लाह हाफिज़, thank you so much.